नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जय गोविंद और स्वागत है आप सभी का जय गोविंद ऑफिशियल के यूट्यूब चैनल पे। साथियों, आज हम देखेंगे कि msword के अंदर Fillable Form हम कैसे बना सकते हैं। जैसे कि आप सभी ने फॉर्म बनाना तो सीखा ही होगा, मैंने एच टी एम एल में भी आपको फॉर्म डिजाइन करना बताया है, या आप कहीं और भी पढ़ते होंगे तो आपने फॉर्म बनाना सीखा होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि msword के अंदर में मैं जैसे ही डेट ऑफ बर्थ पे क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पे लिस्ट ओपन हो जा रही है, यहाँ से हम डेट चुन सकते हैं। साथ ही अगर मैं जेंडर पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे जेंडर की लिस्ट ओपन हो जा रही है और यहाँ से हम चूज कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर हमें स्टेट चूज करना है तो यहाँ पे स्टेट के लिए भी अलग-अलग लिस्ट में दिए गए हैं। तो ये सारा काम हम msword के अंदर कैसे कर सकते हैं, इस वीडियो में हम ये देखेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं एक न्यू पेज ले लेता हूँ और न्यू पेज लेने के बाद अब हमें वो फॉर्म बनाना है। तो सबसे पहला काम है हमको Table इंसर्ट करना। और अगर आप, आपने पिछला वीडियो देखा है तो मैंने आपको बताया था कि Table कैसे इंसर्ट करते हैं। तो उसके लिए हम इंसर्ट में जाएंगे और यहाँ पे जाने के बाद हमें जितने Table चाहिए यहाँ से हम उतने रो एंड कॉलम का Table इंसर्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा Table इंसर्ट हो गया है। थोड़ा सा Table को हम बड़ा कर लेंगे। अब चलिए हम लिखते हैं। तो फर्स्ट हमें चाहिए यहाँ पे नेम लिखना है, तो फर्स्ट में हमने नेम टाइप कर लिया। इसके बाद हम डेट ऑफ बर्थ लिखना चाहते हैं तो हम डेट ऑफ बर्थ भी टाइप कर लेंगे। नेक्स्ट हमें रखना है जेंडर, तो हम यहाँ पे जेंडर रखेंगे। जैसा कि ऊपर वाले फॉर्म में मैंने बनाया सेम हम वैसा ही फॉर्म डिजाइन करेंगे। तो जेंडर के बाद मैंने नेशनलिटी रखी है, उसके बाद हमने स्टेट रखा है, तो यहाँ पे हम भी नेशनलिटी रख लेते हैं। नेशनलिटी के बाद यहाँ पे हम रखेंगे स्टेट को, और स्टेट के बाद हमने पिन कोड रखा है तो यहाँ पे हम पिन कोड रख लेंगे। और पिन कोड के बाद लास्ट में हमें चाहिए एड्रेस। आप अपने हिसाब से आपको जो जो चाहिए आप वो सारा कुछ ले सकते हैं। इसके बाद हम सभी को सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद Table लेआउट में जाएंगे और यहाँ से टेक्स्ट डायरेक्शन को मिडिल करेंगे। इसके बाद में हम होम टैब में जा कर के अपने टेक्स्ट को थोड़ा सा बोल्ड करेंगे और जितना बड़ा हमें चाहिए टेक्स्ट उतने बड़े को उतना बड़ा टेक्स्ट कर लेंगे। और जिस तरीके से डिजाइन करना है, डिजाइन करने के बाद अपने Table को हम एडजस्ट कर लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं कि हमें जो जो फील्ड फिल करना है वो सारा फील्ड हमने ले लिया है। अब चलते हैं नेक्स्ट में। तो नेक्स्ट में नेम जो होता है वो यूजर खुद से टाइप करता है। सेकंड हमें डेट ऑफ बर्थ के लिए यहाँ पे टाइप करना है। टाइप करने के बजाय यहाँ पे हमें डेट पिकर का यूज करना है। जेंडर में हमें लिस्ट लगाना है, नेशनलिटी में लिस्ट लगाना है, स्टेट में भी हमें लिस्ट लगाना है। तो ये सारा काम कैसे करते हैं, तो इसके लिए हमें Developer Tab का यूज करना है। अगर आपने मेरा msword का ट्यूटोरियल देखा है तो मैंने उसमें आपको Developer Tab के बारे में बताया था। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं बता दूं कि Developer Tab आपको हर समय नहीं मिलेगा। जैसे कि अगर आप विंडोज़ को ओपन करेंगे तो msword के अंदर आपको Developer Tab देखने को नहीं मिलता है, इसे हमें यहाँ पे लाना पड़ता है। उसके लिए मैंने आपको बताया था कि Developer Tab इनेबल करने के लिए हम फाइल में जाएंगे और फाइल में आपको सबसे लास्ट ऑप्शन मिलता है ऑप्शन का। यहाँ पे हम ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद में एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। इस डायलॉग बॉक्स के अंदर में आपको जाना है कस्टमाइज रिबन में, और कस्टमाइज रिबन के बाद यहाँ पे आपको सारे टैब्स दिखाई देंगे। इन सारे टैब्स में आपको Developer Tab को टिक कर लेना। अगर ये यहाँ से अनटिक हो तो आपको Developer Tab को टिक करना है और टिक करने के बाद ओके करेंगे तो ऊपर में Developer Tab जो है वो आ जाएगा। और Developer Tab में आने के बाद अब हमें अपने फॉर्म को Design करना है। तो Design करने के लिए सबसे पहले हमें डेट ऑफ बर्थ में डेट पिकर का यूज करना है। तो उसके लिए आप देखेंगे कि यहाँ पे आपको कुछ कंट्रोल्स दिए गए हैं। अब इस कंट्रोल्स में मैं बता दूं, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये हमारा टेक्स्ट के लिए है, ये दोनों टेक्स्ट बॉक्स के लिए है, यहाँ पे पिक्चर के लिए दिया गया है, और ये सारे जो है आपको अलग-अलग चीज़ के लिए दिए हैं। तो यहाँ से हम डेट पिकर को पिक कर लेंगे तो यहाँ पे डेट पिकर हमारा आ चुका है। अब यहाँ पे एरो पे आप क्लिक करेंगे, डेट पिकर के एरो पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद थोड़ा सा मौसम खराब होने की वजह से टेक्निकल इशू चल रहा है, चलिए देखते हैं। अब यहाँ पे जैसे ही मैं डेट पे जाता हूँ तो यहाँ पे आपको अलग-अलग डेट दिखाई दे रहे हैं और जो डेट पे मैं क्लिक करूँ वो डेट यहाँ से हमारा सेलेक्ट हो जा रहा है। इसके बाद हम डेट को कलर वगैरह चेंज करना चाहते हैं तो वो सब हम बाद में करेंगे, पहले हमें जो जो चाहिए वो सारा यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। इसके बाद जेंडर के अंदर हमें लिस्ट लगाना है तो यहाँ से आप देखेंगे कि आपको लिस्ट का नजर आएगा, ड्रॉप डाउन लिस्ट पे हम क्लिक कर लेंगे। हमें नेशनलिटी में भी लिस्ट लगाना है, यहाँ से भी हम ड्रॉप डाउन लिस्ट को चूज करेंगे। स्टेट के अंदर भी हमें लिस्ट लगाना है तो स्टेट में भी हमने लिस्ट लगा लिया। इसके बाद अब हमें पिन कोड फिल करना है तो पिन कोड हमारा जो होता है वो छह डिजिट का होता है, तो हम पिन कोड के लिए भी चाहें तो अलग-अलग बॉक्स बना सकते हैं। उसके लिए हम Table सेल को पे क्लिक करेंगे और लेआउट में जाएंगे। लेआउट में आपको स्प्लिट सेल का ऑप्शन नजर आएगा, वहां क्लिक करने के बाद हमें रो को वन छोड़ देना है और कॉलम में सिक्स टाइप करके ओके करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पिन कोड को भी फिल करने के लिए अलग-अलग बॉक्स नजर आ रहे हैं। अब चलते हैं, इन सारे को अरेंज करना है तो सारे को हम सेलेक्ट कर लेंगे और सभी को एक साथ सेलेक्ट करने के लिए शिफ्ट की का यूज करते हैं। यहाँ से इनके इंडेंट को हम एक बार इंक्रीज करा लेंगे।
सारे के इंडेंट को हम एक एक बार इंक्रीज कर लेंगे। इसके बाद अब हमें चलना है, अब सबसे पहले हम चलते हैं और अपने जेंडर लिस्ट को तैयार करते हैं। जेंडर लिस्ट तैयार करने के लिए आपको डेवलपर में जाना है और जेंडर को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ आपको प्रॉपर्टीज नजर आएगा, प्रॉपर्टीज पे क्लिक करेंगे और सबसे नीचे में आपको यहाँ पे डिस्प्ले नेम नजर आएगा। इस डिस्प्ले नेम में से हम फर्स्ट वाले को रिमूव कर देंगे और यहाँ पे ऐड पे सेलेक्ट करके हमें जो जो जेंडर होता है वो सारे जेंडर को मैनुअली टाइप करना है। तो यहाँ पे मेरा फर्स्ट ऐड हो चुका है, अब हम सेकंड को ऐड कर लेंगे। इसके बाद हम थर्ड जेंडर ऐड करेंगे। इस तरीके से हमारा जो है वो जेंडर यहाँ पे आ चुका है। इसे हम ओके कर लेंगे। ओके करेंगे तो आप देख सकते हैं कि अब यहाँ पे जो आपका है तीनों लिस्ट दिखाई दे रहा है। अब लिस्ट में से जिसे आप सेलेक्ट करेंगे वो जेंडर यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट नेशनलिटी के अंदर। तो नेशनलिटी में भी हमें इसी तरीके से लिस्ट बनाना है, उसके लिए भी वापस प्रॉपर्टीज में जाएंगे और यहाँ पे नेशनलिटी को हम ऐड कर लेंगे इंडियंस। अगर आप और नेशनलिटी देना चाहते हैं तो यहाँ से हम ऐड पे क्लिक कर करके सारे नेशनलिटी को ऐड कर लेंगे। अब यहाँ पे लिस्ट में जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको एक ही नाम नजर आएगा, वो हम यहाँ से चूज कर सकते हैं। नेक्स्ट हमें स्टेट के लिए भी लिस्ट बनाना है तो वापस से प्रॉपर्टीज में जाएंगे और जितने स्टेट होते हैं सारे स्टेट को यहाँ से हमें ऐड कर देना है। तो मैं तीन चार स्टेट को यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। उसके लिए हम ऐड पे क्लिक करेंगे और जो जो स्टेट होते हैं वो सारे हमें मैनुअली टाइप करने हैं। तो यहाँ पे हमारे तीन चार स्टेट आ चुके हैं। अब जैसे ही यहाँ लिस्ट में जाएंगे तो वो सारे लिस्ट के नाम हमें शो करेंगे। अब इसको डिजाइन चेंज करना है, जैसे डेट ऑफ बर्थ का कलर वगैरह हमें चेंज करना है तो इस पे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे आपको प्रॉपर्टीज में हमें वापस जाना है और अब प्रॉपर्टीज में आपको नजर आएगा कलर का। इस कलर को हम जो भी देना चाहते हैं यहाँ से कलर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद ओके करेंगे तो आप देख सकते हैं कि इसका बॉक्स का कलर जो है वो चेंज हो चुका है। और सभी को एक साथ चेंज करना है तो हम एक काम करेंगे, यहाँ पे ऊपर में आपको डिजाइन मोड नजर आएगा, हम डिजाइन मोड पे क्लिक करेंगे तो ये डिजाइन मोड में आ जाएगा। अब हमें Table पे क्लिक करना है और यहाँ से इसको बोल्ड कर लेंगे। टेक्स्ट को जितना बड़ा करना है उतना बड़ा कर सकते हैं। हमें जो भी कलर लगाना है वो सारा कलर यहाँ से हम अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरीके से हम सारे को कलर वगैरह अप्लाई कर लेंगे तो हमारा थोड़ा सा जो है देखने में अच्छा लगेगा।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा जो है चारों में हमने Design भी लगा लिया। अब इसे वापस से हम Design मोड को बंद कर देंगे। तो अब यहाँ पे हम जैसे ही सेलेक्ट करेंगे हम, हमें यहाँ पे लिस्ट नजर आएगा और लिस्ट में से हम जो नेम चाहें वो नेम को यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इस तरीके से जो है हमारा Fillable Form बन चुका है। जो डेट हमें सेलेक्ट करना है इस तरीके से हम अपने डेट को पिक करके फिल कर सकते हैं। अब Table का बॉर्डर लगाना है तो बॉर्डर लगाना भी मैंने आपको Table फॉर्मेटिंग के वीडियो में बताया था। उसके लिए Table के किसी सेल पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमें Design नजर आएगा। Design में जाने के बाद बॉर्डर का जो भी स्टाइल देना चाहते हैं वो स्टाइल हम सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में ऑल बॉर्डर पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि हमारा उस सेल के चारों तरफ बॉर्डर आ चुका है। अगर पूरे Table पे देना है तो पूरे Table को सेलेक्ट करके यहाँ से हम ऑल बॉर्डर कर सकते हैं। हमारे सारे सेल में बॉर्डर भी अप्लाई हो चुका है। तो इस तरीके से हम msword के अंदर में Fillable Form बना सकते हैं। तो उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।